आज हम बनाएंगे क्रिसमस स्पेशल फ्रूट केक और इसे हम बिना एग्स बिना ओवन घर की नॉर्मल कढ़ाई में बनाएंगे। कोई अल्कोहल भी यूज़ नहीं कर रहे हैं आज हम इसमें, तो इसे बच्चे बड़े सब ले सकते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम अपने Dried Fruits को तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ ये एक कप से थोड़े से ज़्यादा Dried Fruits लिए हैं और ये मिक्स्ड Dried Fruits हैं जिसमें मेरे पास थोड़ी kiwi, mango, strawberry, black raisins, थोड़ी रास्पबेरी थी, थोड़े एप्रिकॉट्स थे इसमें और साथ में मैंने यहाँ पे थोड़ी सी नॉर्मल रेजन्स भी ऐड की हैं और थोड़ी सी अंजीर को मैंने छोटे टुकड़ों में काट के डाला है। आप अपनी मर्ज़ी के कोई भी Dried Fruits ले सकते हैं, प्रून्स ले सकते हैं आप इसमें, तो जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। और साथ में मैं इसमें आधा कप Tutti Fruity ऐड कर रही हूँ, तो बस ये भी डाल देंगे। तो इन Dry Fruits को अब हम सोक करेंगे। जनरली इन्हें सोक करने के लिए अल्कोहल यूज़ होती है, जैसे कि विस्की, राम या जिन, बट because आज हम इसे अल्कोहल फ्री बना रहे हैं तो मैं इसे सोक कर रही हूँ जूस में। तो मैंने यहाँ ये 2/3 cup Orange Juice लिया है। ये मार्केट में जो टेट्रा पैक्स आते हैं वही यूज़ किया मैंने। आप घर का फ्रेश Orange Juice भी ले सकते हैं या फिर इसकी जगह मिक्स फ्रूट या ग्रेप जूस भी ले सकते हैं। तो बस इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद अब हम इसे इसी तरह से सोक करके रखे रहने देंगे कम से कम 1 घंटे के लिए, या अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे 4 से 5 घंटे तक अच्छे से रेस्ट करने के लिए रख दीजिए। तो इन Dried Fruits को मैंने 4 घंटे तक सोक करके रखा था और अब ये बिल्कुल अच्छे से तैयार हैं। आप देख रहे हैं कि जूस काफ़ी अच्छे से अब्जॉर्ब भी हो गया इनके अंदर। तो बस अब हम इनसे अपना केक बनाएंगे। तो सबसे पहले हम अपना होममेड अवन तैयार कर लेंगे। तो कोई भी मोटे तले वाली कढ़ाई ले लेंगे और इसमें सबसे पहले थोड़ा नमक डाल देंगे और फिर इसके ऊपर एक स्टैंड रखेंगे और इसे ऊपर से कवर करके मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे। और एक तरफ हम अपने मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ये 8 इंच का एक केक टिन लिया है, इसे थोड़ा अच्छे से ग्रीस करेंगे और फिर इसमें मैं बटर पेपर लगा दूँगी, बेस में भी और साइड्स पे भी कुछ इस तरह से, और इसे भी ऊपर से ग्रीस कर लेंगे। तो बस सारी तैयारी हमारी हो गई है। अब हम अपना केक बनाएंगे। तो इसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप Oil और साथ में ना मैं इसमें 3/4 कप Brown sugar डाल रही हूँ। इससे हमारे केक में कलर आ जाएगा। बट अगर आपके पास Brown sugar नहीं है तो आप नॉर्मल रेगुलर White Sugar भी डाल सकते हैं। और साथ में डालेंगे 3/4 कप दही, घर की नॉर्मल ताज़ी दही यूज़ किया मैंने यहाँ। और इन तीनों चीज़ों को ना अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन 30-40 सेकंड तक। ये जो बोल है ना ये मुझे थोड़ा छोटा लग रहा है क्योंकि हमें इसमें काफ़ी सारी चीज़ें और भी ऐड करनी है। तो मैं एक बार इस सारे मटेरियल को बड़े बोल में शिफ्ट कर रही हूँ। तो बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बस इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें मैं डाल रही हूँ 1.5 कप Maida और साथ में डालेंगे 1 छोटा चम्मच Baking Powder और आधा छोटा चम्मच Baking Soda. तो बस इन सारी चीज़ों को एक बार छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे।
तो बस इसे छानने के बाद अब हम इसी के साथ इसमें थोड़ी सी ड्राई स्पाइसेस भी ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ one fourth teaspoon cinnamon powder, one eight teaspoon nutmeg powder, one eight teaspoon मैं इसमें Dry Ginger Powder ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो क्लोव पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें। और साथ में ना मैं इसमें थोड़ी सी Orange Zest डालूंगी, तो उसके लिए ऑरेंज को मैं इस तरह से हल्का सा कद्दूकस कर लूँगी ऊपर ऊपर से। तो बस हमारी ये Orange Zest भी तैयार है। तो एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे ये Orange Zest. तो बस इन सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे मिक्स करने के लिए अब हम एक स्पेचुला यूज़ करेंगे। तो बस इस तरह से हल्के हाथों से इसे कट और फोल्ड करते हुए मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए कि इस मिक्सचर को ओवर मिक्स बिल्कुल भी ना करिएगा। तो बस इस तरह से इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे अपने ये फ्रूट्स। तो ये जो सोक करके रखे थे हमने फ्रूट्स, अब हम इसे डाल देंगे और साथ ही में ये जो थोड़ा बहुत जूस रह गया इसमें, इसे भी डाल देंगे। और इसी के साथ ना मैं इसमें Dry Fruits भी ऐड कर रही हूँ। तो मैं यहाँ आधा कप Dry Fruits लिए हैं, जिसमें मैंने थोड़ा सा पिस्ता, बादाम, काजू और थोड़े अखरोट लिए हैं। आप अपनी मनपसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं इसमें। तो बस अब हम इन सारी चीज़ों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करेंगे इसे हम। तो बस इसे मिक्स करने के बाद अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है। और ये जो बैटर है ना, ये हमें इस तरह से थोड़ा थिक रखना है, तो बिल्कुल ऐसा परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाना है हमें। तो बस अब हम इसे डालेंगे अपने इस तैयार किए हुए मोल्ड में और इसे ऊपर से थोड़ा स्मूथ कर लेंगे। एक दो बार टैप करेंगे इसे। और अब इसके ऊपर ना मैं थोड़े से Dry Fruits डाल रही हूँ। एक्चुअली मेरे पास ये थोड़े बच गए थे तो इसलिए मैं डाल रही हूँ, अदरवाइज़ ये बिल्कुल ऑप्शनल है। तो बस मोल्ड अब हमारा तैयार है। और इधर ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी, ये बिल्कुल अच्छे से गर्म है, काफ़ी अच्छी हीट आ रही है इसमें से। तो बस अब हम केयरफुली अपने इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 55 टू 65 मिनट्स तक। ये जो केक है ये थोड़ा ज़्यादा टाइम लेगा पकने में, और एक बार आप इसे 35-40 मिनट के बाद ज़रूर चेक करिएगा।
और अगर आप इसे अवन में बना रहे हैं तो आपको इसको प्री हीटेड अवन में 160 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 55 टू 60 मिनट्स तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए।
तो इस केक को पकते हुए ना तकरीबन 65 मिनट्स हो गए हैं। मैंने इसे पहले भी एक बार चेक किया था, तब ये बीच में से थोड़ा सा गीला था। तो अब हम इसे एक बार फिर से चेक कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं कि अब हमारी ये जो टूथपिक है ये बिल्कुल क्लियर आ रही है। तो बस अब हमारा ये केक तैयार है। अगर आपकी टूथपिक अभी भी गीली आए तो आप इसे थोड़ी और देर तक भी पका सकते हैं। तो बस अब हम इसे निकाल के एक रैक के ऊपर रख लेंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। और इस केक को ना ऊपर से मैं कपड़े से कवर करके रखूँगी ताकि जो ऊपर की सरफेस है ये ड्राई ना हो। तो बस थोड़ी देर के बाद अब हमारा ये केक थोड़ा ठंडा हो गया है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो एक प्लेट को रखेंगे इसके ऊपर और इसे उल्टा करके निकाल लेंगे। तो बस ये जो साइड का बटर पेपर लगा रह गया इसे भी हम हटा देंगे। तो इसी के साथ तैयार है हमारा ये क्रिसमस स्पेशल फ्रूट केक। तो आपने देखा कि कितना आसान था इसे बनाना और बिल्कुल बिना किसी एग्स और बिना अवन घर की नॉर्मल कढ़ाई में बनाया इसे हमने।
और इसमें हमने कोई अल्कोहल भी यूज़ नहीं की है, तो ये बच्चे भी बड़े आराम से ले सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। तो आप देख रहे हैं कि कितना सॉफ्ट है, एकदम स्पॉन्जी और मॉइस्ट बनता है ये केक और अंदर से ये फ्रूट्स और इतने सारे स्पाइसेस के फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा
और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा। And with this recipe wish you a very merry Christmas.